हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं आदर्श और आप सभी का पैट वर्ल्ड में स्वागत है आज एक नए कंटेंट के साथ आप लोगों के बीच आया हूं मैं आज मैं आपको फ्रेंच बॉलडॉक के बारे में कुछ अच्छी बाते बताने जा रहा हूं और कुछ बहुत अच्छी ऐसी बाते हैं जो आप लोगों शायद पता भी हो या ना भी पता हो जो मैंने रीट करी हैं और मैंने अपनी लाइफ में फेस भी किया है और मेरे एक नय इंपोर्ट फ्रेंच बुल डॉग में ब्लु कलर का डॉग उनके पास बहुत ही एक अच्छा स्टैंडर्ड चल रहा है उनका और काफी इंपोर्ट हमारे इंडिया में आये हैं इस बार ब्लु कलर के उसमें से पपी उन्होंने मेरे को गिफ्ट दिया है और थैंक्यू गंगा इसमें आपको क्या चीज़ें देखनी चाहिए पहली चीज़ पपी के भी कभी भी इयर्स समय थर्टी फाइव से पहले अगर खड़े हो जाते हैं इस इसको इंटरनल प्रॉब्लम है इंटरनल वीक है पपी आपका अगर फॉर्टी डेज के बाद उसके कान खड़े होते है तो मतलब पपी इंटरनली बहुत हेल्टी है और यह आज यह 42 डेज का पपी है जो यह जो मैंने भया से लिया और इसके कान देखो प्रॉपर स्टेट हो चुके हैं और इसकी टेल जो हम लोग देखते हैं फ्रेंज बुल्डॉग में सभी का कहना है टेल टो डॉक होता है ल सकता हो जैनेटिक हो यह जैनेटिक भी हो तो मुझे कोई आइडिया नहीं बट हाँ इतना मैंने रीट कर रहा है उतना मेरे को इतना जानता हूं मैं कि एक एनस इसका कवर होना अच्छे इतनी टेल होनी चीए इसकी फ्रेंच बुल्डॉग की इस पपी के साथ मेरा बहुत बहुत अच्छा स्टेंडर्ड चल रहा है और लोगों ने ब्लू कलर को बहुत ही मतलब हाइली लेवल पे लेके जा रहे हैं अब एक लीले के टैन आ रहा है बहुत अच्छे अच्छे फ्रेंच बुल्डॉग इंडिया में आ चुके हैं इसमें अगर हम इनकी लाइफ स्प बुल्डॉग फ्रेंच प्राणी ब्रीड जो इस प्रेजेंट टाइम में अब तो खतम हो चुकी है वो लुक लाइक बॉस्टन टैर्यर टाइप टॉइब डॉट्वल डॉट डॉट्स यह पपी जो है यह फ्रेंच बॉलडॉग टॉडॉडॉग और पक्से मिलाके बना ब डॉक और अच्छा केरिंग है जैसे हम लोग डैली में देख रहे हैं या और भी कई जगह ऐसा है कि हर कोई एक बड़ा पैट नहीं रख सकता हर किसी के पास फ्लैट्स हैं या कोई या कंजस्टिड एरिये में हैं जिनको एक डॉक तो रखना है लेकिन बड़ा नहीं जो इसल या रीड़ों करें इनका कोड कि इनका और दोनों को अच्छे ह enforce रकिदे अनगी शांड़ि आख सकते और फीर इसको यह ट्रीट दो तबी यह खाएगा ऐसा नहीं मैं इसको जो इसके ट्रीट वगेरा इसको जो मैं फीडिंग कराता हूं बहुत अच्छे से खाता है जिससे मैं बहुत खुश हूं और थैंक्यू गंगा भीया आपके आशे जो मैंने पपी लिया है और मेरा इसके साथ अभी अच्छा डॉग और बहुत केरिंग है अपने मालिक बहुत लवेबल खेलने के लिए बहुत एक्टिव है और बहुत ही प्यारा डॉग है देखिए कितना शैतान भी है बहुत शैतानी करता है लेकिन कैमरे पर आके बहुत चूप है और हाँ आप लोग एक चीज़ जरूर नोटिस करें जब भी आप लोग पपी लेते हैं ना तो उनके आग से देखिए किसी तरह का कोई डिस्चार्ज वगएरा तो नहीं और अगर डिस्चार्ज हो रहा तो पपी इंटरनली इंफेक्टीड है यह देखिए और इनके मजल वगएरा होने अच्छे होने चीए नोस से अगर आप एक अगर अगर आप अगर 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 आप अगर बने रहने के लिए और प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिये और बैल आइकन ज़रूर दबाईए और आप सबी लोगों से ज्यादा लोगों से में जुड़ू में तो यह चाहता हूं और अच् शेयर सब्सक्राइब कीजिए बहुत मेहनत लगती है फ्रेंट से तो थैंक यू वेरी मच बाइबाइ टेक केर जैश्री राम सास्री गाल बाइबाइ